हेलो एवरिवन बेरा नाम विशाल सिंग है और आज की इस वीडियो में हम लोग पीओ डिले के उपर डिस्कुशन करेंगे आप लोगों को लगतार हर वीक अपने कई बार पीओ डिले के उपर वीडियो बनाई हुई हैं और बताया हुआ है अपन एक बार के लिए फिर से री we can be here ः 1979 उसको अपन डिले में कांट करते हैं और फाइनली दिले का नुकसान होता है तो सबसे पहले अगर आपन बास करें कि भाई डिले होता क्या है तो एक लिए धो दो तरीके से डि डिले हो सकता है पहला कि PO आया और किसी ने accept ही नहीं करा मतलब acceptance में delay हो गया दूसरा PO को accept तो कर लिया but accept करने बाद भूल गया start ही नहीं किया तो इन दोनों delay को मिला के जो अपना final ये PO delay होता है इन दोनों delays का sum होता है कि PO accept करने में कितना delay हुआ प्लस accept करने के बाद start करने में कितना delay हुआ ये होता है total PO delay time अब अगर अपन बात करें भाई कि कौन से PO होते हैं जिनको delayed PO माना जाएगा या माना जाता है तो ऐसे POs जिसमें यह जो PO delay time होता है accept करने में delay plus accept करने के बाद जो delay होता है इन दोनों का sum अगर 15 मिनिट से जादे हो रहा है तो ऐसे POs को अपन delayed POs बोलते हैं मानते हैं कि यह POs तो late बने हैं और finally अपन यह तो लगातार ही समझा रहे हैं को कि भाई एक जो PO होता है वो order के बराबर ही होता है order की तरह ही उसको treat करना है जैसे order का होता है कि order आया तो वो फटा-फड بनके में klient से निकल जाना चाहिए उसमें delay नहीं होना चाहिए स्म तरीके से POs बोंख को भी treat करना है कि एक PO आया तो फटाफट बनके रेडी हो जाना चाहिए उसका GRN टाइम से हो जाना चाहिए तो ये चीज अपने को कल्चर बिल्ड करना है अपने आउटलेट पे कि भाई PO को आउडर की तरह ट्रीट करना है और बिना डिले के बनाना है 15 मिनिट का भी डिलेट क्यों अपन दो बोलेंगे भाई अन टाइम बनाएंगे दो चार पांच मिनट चलेगा लेकिन बहुत ज़्यादा डिले करने का कोई सेंस नहीं है तो भाई यहाँ पर यह अपन जो देख रहे हैं डिलेट पियो जो होते हैं जिसमें पीयोड डिले करते हैं तो उससे क्या होता है कि अपनी जो इन्वेंटरी रहida अउट अब इसक रह inve कर पाया कि कस्टमर आया हुआ चला गया ऐसे समझे के पैसा अंम आया हुआ चला गया यह बहुत ही गलत है, इसलिए पीओ दिले तो अपने कों नहीं होने देना है, पीओ को ओं टाइम बनाना है, आ इसके बाद अपन वो समझें कि अगर पीओ तो अपन पहले बता चुके हैं कि भाई अगर बनाने में काफी डिले होता है तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि आपने उस टाइम पर काम नहीं करा एकक्षप्त करा या फिर नहीं करा तो ये एक तरीके से माना जाएगा उस टाइम नहीं करा यह bark cet यह जो time waste है यह आपका जो check-in duration होता है उससे हट जाता है automatically हट जाता है और एक बार जब यह time waste आपके actual duration से हट जाता है तो उसके बार जो final duration आता है उसके basis पे आपकी attendance लगती है तो यहाँ पर आपको जैसे दिख रहा होगा आपका final attendance क्या बनेगा जो आपका check-in duration है उसमें से time waste, PO delay की वज़े से जो आ रहा है वो minus हो जाता है और फिर जो आपका final attendance बनेगा वो आपकी attendance लग जाए भी इसके उपर बहुत सारे से one-on-one बाते भी हुई है कई जगों पर improvement भी हुआ है बहुत से कुछ जगह ऐसे हैं जहां पर improvement अभी नहीं हुआ है उमीद करेंगे कि आगे वो लोग इस वीडियो के देखने के बाद फटा-फट improvement करवा लेंगे जिससे उनके attendance पर अफेक्ट नहीं आएगा finally आउटलेट पे यह कल्चर बनाना है कि भाई P.O.s as a order treat होंगे P.O.s में कोई delay नहीं होना चाहिए on time ही बनाना है मेरे को इस वीडियो में यहीं बताना था I hope आप लोगों को clear हो गया होगा Thank you